नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संतोष कुमार और आप हैं हमारे YouTube channel growth education point पे। दोस्तों आज हम आपको NIOS के 10th class के इंग्लिश असाइनमेंट का रिव्यू करने जा रहा हूं। तो आप हमारे द्वारा बनाए गए असाइनमेंट का आंसर देख सकते हैं। तो चलिए आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये NIOS का इंग्लिश जिसका कोड 202 है, 10th class के लिए है, और ये ट्विटर मार्क असाइनमेंट 2020-21 सेशन का है जो अभी करंट में चल रहा है। और यह असाइनमेंट 31 जनवरी लास्ट डेट है जमा करने की, उससे पहले आप जमा कर सकते हैं। अभी जमा हो रहा है तो आप चाहें तो इसको कंप्लीट करके आप जमा कर सकते हैं। ये एक रेफरेंस मटेरियल टाइप में है, लेकिन हमारे जो टीचर्स हैं, एक्सपर्ट टीचर्स हैं, उनके द्वारा हम हर साल करवाते हैं और हर साल का रिजल्ट जो है वो बहुत ही अच्छा आता है। 20 में से 19, 18 अप्रॉक्स आ जाता है असाइनमेंट में। तो आप देख सकते हैं हमने बहुत ही अच्छे तरीके से असाइनमेंट कंप्लीट करवाया हूँ। टाइप्ड असाइनमेंट है, ये कंप्यूटर से टाइप किया हुआ है। आपको लिखने कॉपी करने में किसी भी प्रकार की परेशानी का सामना करना नहीं पड़ेगा। एक्चुअली मैं पहले भी कभी भी आज तक करंट सेशन का असाइनमेंट रिव्यू नहीं किया हूँ, बट इस बार मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि ग्रोथ एजुकेशन पॉइंट द्वारा जो बनाए जाते हैं असाइनमेंट, जो तैयार किए जाते हैं, वो किस टाइप का आंसर्स उसमें होते हैं। क्योंकि कई सारे बच्चे ने फ़ोन किया था और पूछा भी है, सर आप कोई सैंपल वगैरह दे सकते हैं। तो एक्चुअली हम सैंपल वगैरह नहीं देते हैं क्योंकि हमारा जो वर्क है वो बिल्कुल ही साफ़ सुथरा है और हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ता है सैंपल देने की, क्योंकि कोई भी ये चार्जेबल है। हम बच्चों से कुछ पैसे तो हम लेंगे ही स्टूडेंट से, क्योंकि उनको हम मटेरियल दे रहे हैं तो उनका हम चार्ज करते हैं, ऐसा नहीं है कि फ्री ऑफ कॉस्ट देते हैं। बट इस बार मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस टाइप का हमारे क्वेश्चंस के आंसर होते हैं। तो आप देख सकते हैं जितने भी सब्जेक्ट हैं सारे सब्जेक्ट में आपको 6 क्वेश्चंस दिए होते हैं और 6 क्वेश्चन में से आपको 6 को ही करना है। ऑल क्वेश्चन जो है वो कंपलसरी है, सभी क्वेश्चन को करना है। लेकिन उसमें 2 पार्ट दिए जाते हैं, जैसे कि एक क्वेश्चन में 2 पार्ट होते हैं, ए और बी, तो दोनों में कोई एक ही करना होता है। तो हमने जितने भी सब्जेक्ट है हमारे सारे सब्जेक्ट में हमने एक पार्ट का किया हुआ है और आप देख सकते हैं इनका क्वेश्चन यहाँ पे है और उनका आंसर्स आप देख सकते हैं कितने बारीकी से बहुत ही अच्छा वर्ड में भी आप देख सकते हैं 40 से 60 वर्ड बोला है तो 40 अप्रोक्स 40 तो होगा ही होगा। ऐसा नहीं है कि आपको लेंथ कम मिलेगा, वर्ड कम मिलेंगे, ऐसा नहीं है। आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। और यहाँ पे जो प्रोजेक्ट वर्क होता है उनको भी कंप्लीट किया गया है ताकि किसी को कहीं गूगल में या कहीं भी सर्च करने का ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ से उसको कंप्लीट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं पूरा 6 का 6 आंसर्स है और सारे आंसर्स टाइप किया हुआ है। और यहाँ पे मैंने एक स्लिप भी दे रखा है ताकि बच्चे को कहीं ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। कोई भी अगर असाइनमेंट परचेज करता है तो उनको असाइनमेंट के अंदर ही ये रिसिप्ट मिल जाएगा। और ये रिसिप्ट तब काम आएगा जब ये असाइनमेंट जमा करने जाएगा, इसको फिल करके जाना है स्टडी सेंटर, और स्टडी सेंटर में यहाँ पे सिग्नेचर करवाना है। रिसीविंग के तौर पे ये रिसिप्ट है तो रिसीविंग रख सकते हैं। और कोई कई सारे बच्चे कहते हैं कि फ्रंट पेज पे क्या लिखना है, तो जैसे यहाँ पे दिया हुआ है इतना ही चीज़ आप फ्रंट पेज पे लिख के और आप सबमिट कर दीजिए, काफ़ी है। आपको डिज़ाइन विज़ाइन अगर करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, वो मैंडेटरी नहीं है कि आपको डिज़ाइन ही करना है, फर्स्ट पेज पे आप कर सकते हैं। बाकी का असाइनमेंट अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पे हमारी वेबसाइट है, वेबसाइट में विजिट कर सकते हैं। हमारे पास आप इग्नू का भी असाइनमेंट मिल जाएगा और एडमिशन्स वगैरह के लिए भी अगर आप कोई हेल्प लेना चाहते हैं तो आप कॉल कर सकते हैं। NIOS का प्रैक्टिकल PDF है हमारे पास जो NIOS द्वारा इशू किया गया है, वो फ्री ऑफ कॉस्ट हमारी वेबसाइट से आप डाउनलोड कर सकते हैं, उसका कोई चार्ज पे नहीं करना है। और जिन बच्चों को बुक्स नहीं मिला है तो वो हमारे वेबसाइट से practical PDF free of cost download कर सकते हैं। हम ऑल ओवर इंडिया में देते हैं, जितने भी स्टेट हैं हमारे इंडिया के अंदर उन सभी जगहों पे हम देते हैं। इसके बाद अगर कोई कुवैत हो गया, दुबई हो गया, सऊदी अरबिया हो गया, तो वहाँ पे भी हमारा असाइनमेंट बाय मेल दे देते हैं। तो मैंने आपको बता दिया, हमारा संपर्क सूत्र भी यहाँ पे है, अगर आप कोई संपर्क करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। गाइड बुक्स वगैरह भी अगर कोई ऑर्डर करना चाहते हैं तो आप हमारे वेबसाइट से गाइड बुक्स वगैरह ऑर्डर कर सकते हैं। हमारे पास टॉप पब्लिकेशन और the open publication दोनों के होते हैं, तो जिन विद्यार्थियों को चाहिए होगा वो आप मेरे वेबसाइट से परचेज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको इतना ही बताना।